संदर्भ 20 विश्लेषण और संश्लेषण। विश्लेषण का अर्थ है किसी भी वस्तु का अलग अलग विभाग पूर्वक विवरण देना, उसके एक एक अंग को समझना। और संश्लेषण का अर्थ है किसी भी वस्तु के का जो सामूहिक रूप है उसको समझ लेना। कहना चाहिए वस्तुओं, किसी वस्तु में जो अनेक गुण धर्म हैं सबका एक साथ समाहार कर लेना, अलग अलग वस्तुओं को एक में मिला लेना। और दोनों की आवश्यकता है, विश्लेषण की भी आवश्यकता है। किसी भी वस्तु का यथार्थ ज्ञान करना हो, उसकी वास्तविकता को समझना हो तो उसका विश्लेषण जरूरी है। लेकिन खाली विश्लेषित ही रहने दें चीज़ को तो फिर किसी काम लायक रहेगी नहीं, फिर उसको संश्लेषित रूप में समझना होगा। जैसे हमारा मानव जीवन है, हम मनुष्य हैं, हमारा शरीर मनुष्य का शरीर है, तो इस इसमें हमें केवल शरीर नहीं है, मन है, इसमें इंद्रियां भी है, बुद्धि है, जीव है, सबको मिलाकर के ये हमारा मानव जीवन, मानव शरीर है। शरीर में केवल इंद्रियां थोड़े हैं, आँख, नाक, कान आदि, कर्मेंद्रियां भी हैं, लेकिन उसके साथ साथ उनको प्रेरणा देने वाला मन है, किसी काम को निश्चय करने के लिए बुद्धि है, और इन सबसे ऊपर जीव है। सबको अलग अलग ढंग से समझेंगे तो हम अपने मनुष्य जीवन को सही ढंग से समझ सकेंगे। लेकिन सबको अलग अलग ही रहने दें, मन को अलग कर दें, बुद्धि अलग कर दें, जीव अलग कर दें, शरीर अलग कर दें, क्रिया और कर्मेंद्रिय ज्ञानेंद्रिय अलग कर दें, तो जीवन नाम की कोई चीज़ ही नहीं रहेगी। संश्लेषण भी जरूरी है इसका। विश्लेषण करें शरीर में तो क्या है, आखिर शरीर में है क्या? श्याम है, हड्डी है, मांस है, रक्त है, मलमूत्र है, कफ है, थूक है, लार है, वीर्य है, बाल है, ये तो यही सब शरीर है।
इसको यदि हम अलग अलग समझ लें, शरीर की हकीकत को समझ लें, शरीर में आखिर है क्या, तो चाम, हड्डी, बाल, नाक, मल, मूत्र, इसके अलावा कुछ नहीं इसमें है। यदि इस रूप में समझ लें तो शरीर नाम की कोई चीज़ रह नहीं जाएगी, फिर मोह नहीं होगा। शरीर के प्रति मोह बुद्धि होती है, मैं शरीर हूँ, मैं ऐसा धनवान, मैं ऐसा बलवान, मैं ऐसा गुणवान, मैं ऐसा रूपवान, मैं ऐसा बलवान। किसी युवक को देखे, किसी युवती को देखे, लोभाग्य बहुत सुंदर है, लेकिन है क्या वो? चाम, हड्डी, मांस, खून, मल, मूत्र, यही सब तो है उस शरीर में, सुंदरता कहाँ उसमें है? ये समझ लें तो कोई युवक किसी युवती को देख करके मोहित आसक्त हो पाएगा? कोई युवती किसी युवक को देख करके मोहित और आसक्त हो पाएगी? तो इसलिए शरीर का विश्लेषण भी जरूरी है। अंत में कहें तो क्या है? मिट्टी है, पानी है, आग है, हवा है, एक ढेला है मिट्टी का ये। तो शरीर का अलग अलग विश्लेषण करें तो कुछ रहेगा नहीं शरीर, फिर कहीं शरीर नाम की चीज ही नहीं रहेगी, फिर ना अहंकार होगा, ना किसी के लिए ममता आसक्ति होगी। लेकिन <coughs> हड्डी, चाम, मांस, मल, मूत्र, खून सबको अलग अलग कर दो तो जीवन नाम की कोई चीज़ नहीं रहेगी, फिर कोई मतलब नहीं रहेगा। संश्लेषण भी करना पड़ेगा। हमारा शरीर है वर्तमान में, इसी से हम सेवा करते हैं, साधना करते हैं, अब अलग अलग ही रहने दें तब तो संश्लेषण भी जरूरी है इसका। तो विश्लेषण और संश्लेषण दोनों की आवश्यकता है। अंतिम में देखें तो हमारा शरीर क्या है? जड़ परमाणुओं का संव्यूहन, परमाणुओं का समूह। दे, यदि हम देख सकें एकदम उन परमाणुओं को लगेगा शरीर तो कुछ है नहीं, ये तो एक धुआं जैसा है। प्रत्येक क्षण लाखों लाखों पर, परमाणु हमारे शरीर से बाहर निकल रहे हैं और लाखों लाखों परमाणु हमारे शरीर में प्रवेश कर रहे हैं। इतना खोखला है हमारा शरीर। ये भाव को इसको समझ लें तो आकर्षण नहीं रहेगा। लेकिन परमाणुओं का अलग अलग है, अरे शरीर तो कुछ नहीं, परमाणुओं का अलग अलग है, ये कुछ है, शरीर तो कुछ है ही नहीं। हम कहिए भूख लगी साहब, भूख क्या, परमाणुओं को भूख लगेगी कभी? तो फिर परेशान हो जाना पड़ेगा। तो संशोधन भी जरूरी है इसका, सबका समाहार भी करना पड़ेगा। कोई घर है, परिवार है, समाज है, घर परिवार समाज कैसे बनता है? अनेक लोगों की सामूहिकता से। एक व्यक्ति का घर नहीं होगा, एक व्यक्ति से परिवार नहीं बनेगा, एक व्यक्ति से समाज नहीं बनेगा। जब एक से अधिक होते हैं तब घर परिवार समाज बनना शुरू होता है। लेकिन घर परिवार समाज में जितने भी लोग हैं उनमें सबके स्वभाव, संस्कार, योग्यता, गुण, कर्म अलग अलग है। परिवार में जितने लोग हैं उनमें को किसी को किसी को खेती करना अच्छा लगता है, किसी को पढ़ना लिखना अच्छा लगता है, किसी को व्यापार बट्टा करना अच्छा लगता है। तो अलग अलग गुण है सब में, अलग अलग योग्यता है। और अलग अलग योग्यता है, अलग अलग काम करते हैं तो सारे काम समय से हो जाते हैं। सबके सब कहें कि नहीं भाई देखो सबको भूख लगती है इसलिए सबको मिलकर भोजन बनाएंगे, तो दर्जन लेकर के भोजन बनाना शुरू करे, एक बार भात में एक कढ़ी चला दूसरे चला तो भात बनेगा कभी? तो कोई को, को, कोई कोई काम कर रहा है, कोई कोई काम कर रहा है, कोई कोई काम कर रहा है, तो परिवार चल रहा है, समाज चल रहा है। तो अलग अलग गुण कर्म है, लेकिन सबको अलग अलग ही करने दे, कर दें, अलग अलग ही रहने दें, तो परिवार बनेगा ही नहीं कभी। तो सबके गुण कर्म स्वभाव को भी अलग अलग समझना भी है, उसे काम भी लेना है और सबको एक सामूहिकता में बांधकर रखना भी है, तब वो घर परिवार समाज चलेगा। यदि सब व्यक्ति अकेले अकेले ही रह जाएं तो न परिवार बनेगा, न समाज बनेगा, न देश बनेगा, कुछ नहीं बनेगा। तो योग्यता को भी समझना है सबकी अलग अलग, और सबकी सामूहिकता को भी समझना है।
इसमें गुरुदेव ने लिखा है, जैसे ये पुस्तक है, यह है क्या? कुछ कागज़ के टुकड़ों का समूह। यदि हम एक कई पन्ने इसमें हैं तो हर पन्ने में अलग अलग बात लिखी है, लेकिन पन्नों को अलग अलग ही रहने दें तब पुस्तक नहीं बनेगी। अब उसमें भी क्या है, ये पुस्तक है जो है, यह है क्या? पुस्तक कैसे बनी है? हिंदी की जो कोई, कोई भी हिंदी की, हिंदी भाषा में कोई भी पुस्तक लिखी जाएगी उसमें केवल बावन अक्षर होंगे, मात्रा और व्यंजन मिला करके, स्वर व्यंजन मिला करके बावन अक्षर ही तो होते हैं। यदि हम उन अलग अलग अक्षर को अलग अलग न समझें, हमें, हमें अक्षरों की पहचान ना हो, अलग भिन्न तो भिन्न भिन्न अक्षरों की पहचान ना हो, तो हम समझ ही नहीं पाएँगे इस पुस्तक को, पढ़ ही नहीं पाएँगे, कोई अर्थ ही नहीं निकाल पाएँगे, निकाल पाएँगे। लेकिन अक्षरों को अलग अलग ही रहने दें तब पुस्तक बनेगी ही नहीं। अब कहाँ पर किसके बाद कौन सा व्यंजन जोड़ना है, किस व्यंजन में कौन सी मात्रा लगानी है, ये समझ भी तो चाहिए। लेकिन कुल मिलाकर देखें तो ये पुस्तक केवल बावन अक्षरों का जोड़ है, इसमें कुछ और नहीं मिलेगा आपको। लेकिन बावन अक्षर को अलग अलग ही रहने दें, क ख ग सबको अलग अलग रहने दें, तो न हम बोल पाएँगे और न पुस्तक बन पाएगी। बड़ी से बड़ी पुस्तक हो, हज़ार दो हज़ार चार हज़ार पन्ने की, बावन अक्षर से अधिक उसमें कुछ नहीं मिलेगा। चौंतीस अक्षर का भी विशेषता सहस्त्रों नाम याही में देखा सदगुरु कबीर ने कहा। कहते हैं कि एक जगह एक बड़े विद्वान का प्रवचन था, बहुत बड़ा विद्वान था, बहुत ज्ञानी, उनका प्रवचन था। एक घंटा तक उन्होंने भाषण प्रवचन दिया, लोग बड़े खुश हो गए। तो एक आदमी ने कहा, सर आपने जो बात कही बहुत बढ़िया लगी, लेकिन जो आप कहें ना, वो सारे के सारे, जितना भी आपने कहा, सारे के सारे मेरे पास एक किताब है, उसमें लिखा हुआ है। उसे आश्चर्य हुआ। मैं तो यहाँ पहली बार आया हूँ बोलने का अभी, और ये विषय पर तो पहले बोल रहा, पहले बोल रहा हूँ। और ये कहता है कि जितना आपने बोला है सबको सब मेरे पास एक किताब उसमें लिखा उसमें लिखा हुआ है सब कुछ। कहा भाई कौन सी किताब? तो दीजिए डिक्शनरी लीजिए, इसमें लिखा है सबका सब। आखिर है क्या उसमें? तो बात यह है, यदि अक्षरों को अलग अलग ही रहने दें तो किताब नहीं बनेगी। लेकिन अक्षरों को अलग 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 पहचानना हो तो पढ़ना मुश्किल हो जाएगा। अक्षरों को अलग अलग समझना ये विश्लेषण है, लेकिन अक्षरों की सामूहिकता संश्लेषण है। साधना क्षेत्र में हम आते हैं, धर्म क्षेत्र में दया, क्षमा, सत्य, धीर, विवेक, विचार, ज्ञान, भक्ति, सत्य, धैर्य, वैराग्य आदि, ये अनेक सद्गुण हैं और हर सद्गुण का अपना महत्व है। दया का, क्षमा का, शील का, करुणा का, हर सद्गुण का अपना अपना महत्व है और अलग-अलग समय में अलग-अलग उनका व्यवहार हो, होता है, करना पड़ता है। तो दया, क्षमा, सत्य, शील, करुणा, विवेक, विचार, ज्ञान, भक्ति, वैराग, सभी सद्गुणों को अलग-अलग समझना और समय से अलग-अलग उसका व्यवहार करना, भिन्न-भिन्न व्यवहार करना, ये मानो सद्गुणों का एक विश्लेषणात्मक अध्ययन है, विश्लेषणात्मक प्रयोग है। लेकिन जितने भी सद्गुण हैं, नाम कुछ भी ले लें, अंतिम में सबका फल क्या होगा, क्या होना चाहिए, समवेत स्वरूप क्या होना चाहिए? जो भी हम सद्गुण का आचरण करते हैं या व्यवहार करते हैं, वो सब का संश्लेषित स्वरूप होना चाहिए मन की शांति, आत्मसंतुष्टि। अलग-अलग प्रयोग करना विश्लेषण, और प्रयोग के पश्चात अंतिम उसका फल क्या है? मानसिक शांति, तृप्ति, ये उनका संश्लेषित स्वरूप है। हमारे हाथ की अंगुलियां हैं, छोटी है, बड़ी है, कोई दुबली है, कोई मोटी है, बराबर नहीं है।
तो अंगुलियाँ अलग-अलग ही रहेगी और हर अंगुली का अपना अलग-अलग महत्व है। उनको अलग-अलग समझना, हर अंगुली के महत्व को, विशेषता को अलग-अलग समझना, ये विश्लेषण है। लेकिन अंगुलियाँ अलग-अलग ही रह जाएं तो कोई काम नहीं होगा। अंगुलियाँ छोटी बड़ी भले हैं, दुबली मोटी भले हैं, लेकिन काम करने पर सारी अंगुलियाँ एक साथ जुड़ जाती हैं। तो अलग-अलग होना विश्लेषण है और काम करते समय सब जुड़ जाना संश्लेषण है। इतना जो कुछ अभी तक कहा गया ये उदाहरण है। गुरुदेव ने सबका उदाहरण दिया। अब आगे जो अध्यात्म के क्षेत्र में बात आती है एकता की, उसको सामने लिया है कि हर वस्तु का अलग महत्व और सबकी सामूहिकता समझना, लेकिन हम केवल मर्यादा विहीन विश्लेषण ही करते चले जाएं, सबको अलग-अलग ही करते ही, ही करते चले जाएं तो कुछ नहीं हो पाएगा। और मर्यादा विहीन संश्लेषण कर दें, सबको एक में जोड़ दें, तो भी हम सत्य से दूर भटक जाएंगे। दर्शन के क्षेत्र में प्रायः ये कहा जाता है कि सच्चा दर्शन वही होता है जो अनेकता में एकता प्रदर्शित करता है, सबको अंत में एक में जोड़ देता है। बात सच है कि झूठ, सच भी है झूठ भी है। एक ढंग से समझना होगा इसको, किस दृष्टिकोण से बात कही गई है उसको समझना होगा। और मर्यादा विहीन एकता संभव ही नहीं है। सच्चा दर्शन वही हो सकता है जो अनेकता को एकता में पिरो दे। इसका मतलब यह है, यही हो सकता है कि सभी दर्शनों के सार को लेकर के हम एक समन्वयात्मक दृष्टिकोण अपनाएं और सबको आदर दें, बस यही अर्थ हो सकता है। जितने दर्शन हैं उनके विचार अलग-अलग हैं, तभी तो भिन्न भिन्न दर्शन हुए। सबके विचार एक जैसे होते तो ये भिन्न भिन्न दर्शन होते ही कैसे? तो जितने भी दर्शन हैं सबके सार तत्व को लेकर के सब, सब में समन्वय स्थापित करते हुए आत्मकेंद्रित हो जाना, आत्मस्थित हो जाना, ये अनेकता में से एकता में पहुंचना है और इसी के लिए अनेक दर्शनों की आवश्यकता है। सबकी द्रव्यात्मक एकता संभव नहीं है। यदि द्रव्य अलग अलग हैं तो उनको हम एक में कैसे मिला सकते हैं? लोग कहते हैं कि भाई कि सब कुछ ही एक है। ये कथन एक सापेक्ष कथन है, एक भावनात्मक कथन। भावनात्मक दृष्टि से कहा जा सकता है सब कुछ है। जैसे हम कहते हैं हम सब, हम सब एक हैं, मतलब हम सबकी राय एक है, हम सबके विचार एक है किसी काम में। हो भाई, पहले तो भिन्न भिन्न विचार आए, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, लेकिन अंत में एक निश्चय पर पहुंच गए और निश्चय कर कि हाँ अब हमको ये ये काम करके ये काम करना है। तो कहा कि हम सबकी एक राय बस है, तो हम, हम सब एक हैं। तो एक है मतलब हम सबकी राय एक है, हम सब एक है मतलब सबको एक साथ जुड़ नहीं गए हैं, कोई कोई किसी में घुस नहीं गया है, राय एक है, अस्तित्व सबका अलग अलग रहेगा। तो सब कुछ ही एक है। जो सब है तो एक कैसे, एक है तो सब कैसे? यदि एक ही होता तो सब कुछ कहने की आवश्यकता ना होती। और सब कुछ है तो सब है तो सब एक में तो नहीं होगा, भावनात्मक एकता हो सकती है बस। जैसे मैंने कहा ना, राय सबकी एक होने का होने से हम कहते हैं हम, हम सब एक हैं। लेकिन कहें अरे वो लोग कहते हैं कि हम सब एक हैं, वहाँ तो पचास पचास लोग बैठे थे, कैसे वो लोग ने झूठ बोल दिया कि हम सब एक हैं? तो भावनात्मक एकता है ना, द्रव्यात्मक एकता नहीं है। इस पर संदर्भ में गुरुदेव जी ने सर राधाकृष्णन और पंडित बलदेव उपाध्याय के एक एक उद्धरण उद्धृत, एक एक वाक्य उद्धृत किया है और उसके एक पास से समालोचना की है। सर राधाकृष्णन लिखते हैं कि सांख्य अद्वैत विषयक आदर्शवाद के सत्य की ऊंचाई तक नहीं उठता, बल्कि केवल बोध के उस स्तर तक रहने में ही संतुष्ट है जो सत और असत के भेद पर बल देता है और दोनों के विरोध को यथार्थ तथा तादात्म्य को अयथार्थ मानता है। मतलब यदि हम इसको बिल्कुल सरल ढंग से कहें, मैं मानता हूं कि मैं पढ़ा हूं तो बहुतों के तो पल्ले नहीं पड़ा होगा कि, कि, कि क्या कहा है।
एक बार फिर पढ़ देता हूँ, ध्यान देकर सुनोगे तो बात समझ में आती है। सांख्य अद्वैत विषयक आदर्शवाद के सत्य की ऊंचाई तक नहीं उड़ता, बल्कि केवल बोध के उस स्तर तक रहने में ही संतुष्ट है जो सत और असत के भेद पर बल देता है और दोनों के विरोध को यथार्थ तथा तादात्म्य को अयथार्थ मानता है। सरल भाषा में कहें तो सर राधा कृष्णन ये कहना चाहते हैं कि सांख्य प्रकृति और पुरुष को दोनों को अलग अलग मानता है, ये गलत है। उसे ये चाहिए था कि अलग, सांख्य को ये चाहिए था कि प्रकृति और पुरुष का अलग अलग वर्णन कर, करने के बाद दोनों को एक में मिला देना। मतलब सुबह चावल और कंकड़ को अलग अलग करना शुरू किया, करना चाहिए, ये समझना चाहिए कि ये चावल है, ये कंकड़ है। दोनों को अलग अलग करना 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 शुरू किया और अलग अलग करने के बाद बाद ये चाहिए था कि शाम होते होते दोनों को एक में मिला देना, तब वो सही ज्ञान होता। यदि प्रकृति और पुरुष अलग अलग है तो वो ये कैसे होंगे? तो यहाँ में कहते हैं दोनों के विरोध को सांख्य यथार्थ मानता है और तादात्म्य को, को यथार्थ, मतलब प्रकृति और पुरुष को अलग अलग मानकर सांख्य ने गलती की है, सीधी बात यह है। लेकिन प्रकृति पुरुष तो अलग अलग है ही। जब एक ही है, केवल पुरुष है, तो प्रकृति कहां से आ गई? जड़ और चेतन दोनों एक कभी नहीं हो सकते। और ये कहते हैं कि सांख्य आदर्शवाद के सत्य ऊंचाई तक नहीं पहुंचता, मतलब उस ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाता है सांख्य जहां जाकर के सब कुछ को एक मान लिया जाता है। लेकिन सांख्य ऐसा आदर्शवादी नहीं है, वो एक यथार्थवादी दर्शन है। और दोनों को कभी एक नहीं, दोनों की तादात्म्यता वो कभी स्वीकार ही नहीं कर सकता सांख्य। लेकिन सांख्य ये भी तो कहता है कि जब दृष्टा पुरुष प्रकृति को देख लेता है और देख करके उसे उदासीन हो जाता है। यार ये तो प्रकृति अलग है, मैं बिल्कुल अलग हूँ। उसे उदासीन हो गया, बस अपने आप में लौट आया। तो अंत में जब कहता है नाथ में नामे नाहम, कि मैं क्रियामान नहीं हूँ, मेरा कर्तृत्व नहीं है, मेरा भोग और मेरा भोक्तृत्व नहीं है, तो वहाँ तो अकेला हो गया वह। वहाँ तो वो विशुद्धम कैवल्यम जो कहते हैं, विशुद्ध अकेला हो गया, केवल हो गया। तो ये अद्वैत की ऊंचाई है, न कि प्रकृति और पुरुष को एक में मिला देना अद्वैत है। जड़ प्रकृति में आसक्त था, इसलिए भ्रम रहा था, भटक रहा था। जड़ प्रकृति का मोह छोड़ दिया, उससे अपने को हटा लिया, असंग केवल हो गया, बस अद्वैत हो गया। इसे भिन्न अद्वैत और जो है कि प्रकृति पुरुष को एक में मिला करके कहना केवल एक भावुकता है और कुछ नहीं है। बलदेव उपाध्याय का उदाहरण गुरुदेव जी ने इसमें दिया है। न्याय ने इस जगत को ज्ञान से पृथक एक स्वतंत्र सत्तात्मक वस्तु बतलाया है तथा उसमें अनेक नित्य पदार्थों की कल्पना की है। सत्ता दर्शन वही हो सकता है जिसमें एक नित्य पदार्थ की सत्ता मान करके समस्त पदार्थों का संबंध उसी से प्रदर्शित किया जाए तथा सद्वस्तु के एकत्व पर जोर दिया जाए। ये भी पूर्वाग्रह और पक्षपात है। न्याय न्याय दर्शन जगत को ज्ञान से भिन्न मानता है और संसार में अनेक वस्तुओं का निरूपण करता है। बलदेवोपाध्याय कहते हैं कि न्याय का ये मानना गलत है, लेकिन बात क्या है, न्याय का कहना सच है। बलदेवोपाध्याय का कहना यह है कि जगत का हम जब ज्ञान करते हैं तब जगत है, और जब ज्ञान नहीं करते तो जगत खत्म हो जाता है। न्याय कहता है हम जगत का ज्ञान करें तो और ना करें तो जगत तो अपने आप में अस्तित्ववान है और सदा रहेगा। जगत हमारे ज्ञान से निकला नहीं है, जगत हमारे मन के प्रतिबिंब नहीं है, किंतु जगत को देख करके हमारा मन बना है। ब्रह्मवादी कहते हैं मन से जगत निकला है। विवेक न्याय कहता है कि जगत को देख करके मन बना है, और न्याय का कहना ही सच है। ये संसार हमारे मन से बना नहीं है। पहले इधर गोंडा बस्ती तरफ पारखी संतों का और ब्रह्मवादी संतों का कई बार मेल मिलाप होता था, एक जगह एक साथ सत्संग होता था, कई बार एक साथ रहते थे दो चार चार दिन। तो गुरुदेव जी बताया करते जब ब्रह्मवादी संत रहते थे और उधर पारखी संत रहते थे, बहुत दोनों बहुत समानता है, लेकिन अंत में जाकर के विरोध पड़ता है। तब मर तो ब्रह्मवादी गाते थे, विचार कर देखो प्यारे जगत बना है मन से। इधर पारखी कहते विचार कर देखो प्यारे जगत बना है कब से। वो लोग कहते जगत बना है मन से, कहते विचार जगत बना है कब से। तो संसार का हम ज्ञान करते हैं तो संसार है, और नहीं ज्ञान करते संसार खत्म है, ये गलत है। हम ज्ञान करें तो न करें तो, जाने तो और न जाने तो, संसार तो है ही और रहेगा। हमारे जानने और न जानने से संसार समाप्त नहीं हो जाएगा। इसलिए जगत ज्ञान मात्रा नहीं है, जगत की अपनी एक स्वतंत्र सत्ता है। जगत को ज्ञान मात्र कह देना सिर्फ एक भावुकता है। सच्चा दर्शन वही हो सकता है जिसमें एक नित्य पदार्थ की सत्ता मानकर समस्त पदार्थों का संबंध उसी से प्रदर्शित किया जाए तथा सद्वस्तु के एकत्व पर जोर दिया जाए। ये बात भी अपने आप में असंगत है। पदार्थ यदि अनेक है तो हम उसको एक में कैसे जोड़ सकते हैं, उसको एक कैसे कह सकते हैं? इसका मतलब यह है इस कथन का, पहले तुम एक ब्रह्म मान लो, है या नहीं है, लेकिन पहले मानो, और मान करके सबको उसी उसी में ही घुसाते चले जाओ। तो मानने से तो काम थोड़े बनेगा। जब अनेक हैं तो अनेक को अनेक रहने देने में हर्ज क्या है? अनेक को स्वीकारने में हमारे ब्रह्म का, का कौन सा घाटा हो जाने वाला है? तो जबरदस्ती हम अद्वैत सिद्ध कैसे कर सकते हैं? जब पदार्थ अनेक है तो उसको एक में प्रदर्शित करने का, एक में मिलाने का प्रयास गलत है। प्रश्न ही नहीं उठता उसको। जो हकीकत है वो हकीकत रहेगी, वो तो हम बदल नहीं सकते।
तो खास बात यह है, न तो मर्यादा विहीन विश्लेषण से काम बनेगा, न मर्यादा विहीन संश्लेषण से काम बनेगा। हकीकत यह, यथार्थ यह है, सत्ता द्वैत की है। सत्ता में विविधता है। प्रकृति और पुरुष, जड़ और चेतन, आत्मा और अनात्मा अलग अलग है। स्वामी शंकराचार्य ने विवेक चूड़ामणि में कहा है, अनात्म चिंतनम त्यक्त्वा कस्मलम दुख कारणम चिंतमात्मानंद रूपम यन मुक्ति कारणम। अनात्म चिंतन का त्याग करो, क्योंकि अनात्म चिंतन मूर्छा, मोह और दुख का कारण है। जब अनात्मा है ही नहीं तो अनात्मा चिंतन कैसे होगा? इसका मतलब अनात्मा माना जा रहा है। एक और ब्रह्मादि कहते हैं कि ब्रह्म के अलावा कुछ है ही नहीं। दूसरी ओर कहा जा रहा है कि अनात्म चिंतन त्याग कर, जब मेरे आत्मा के अलावा कुछ है ही नहीं तो ये अनात्मा कहाँ से आ गया जिसका जिसका चिंतन कर रहे हैं हम? इसका मतलब जबान से तो हम कह रहे हैं कि अनात्मा है नहीं, लेकिन मन से स्वीकार रहे हैं कि अनात्मा है, तभी तो उसका चिंतन होगा। जो चीज़ है ही नहीं उसका चिंतन कैसे करेंगे? कल्पना भले हो सकती है उसकी। तो सत्ता द्वैत की है और दोनों को अलग अलग समझना है। कुछ तो ऐसा है जो हमारे दुख का कारण है, कुछ ऐसा है जिसमें हम बंधे हैं, हमें मुक्ति चाहिए। क्यों? क्योंकि हम बंधे हुए हैं। लेकिन प्रश्न ये होता है कि हमारे अलावा दूसरा कुछ है ही नहीं तो हम किसमें बंधेंगे? हमारे बंधन का कारण कौन बनेगा? दूसरा तो है ही नहीं। यदि हम बंधे हुए महसूस करते हैं हम बंधे हुए हैं, इसका मतलब ये होता है कि हमसे अला, हमारे अलावा भी कोई दूसरा और है जो हमारे दुख का कारण है। उसके उसके राग को हम जब छोड़ देंगे, उसका मोह छोड़ देंगे, उधर का आकर्षण छोड़ देंगे, बंधन खत्म हो जाएगा। अकेले में न बंधन बनेगा न मोक्ष बनेगा। कोई आदमी अपने लिए बंधन कारण नहीं बनेगा।
दूसरा कोई होता है तब होता है। तो वो जो दूसरा है उसको स्वीकार करना ही पड़ेगा, तब उससे मुक्ति के लिए काम किया जाएगा। लेकिन दूसरे का मोह छोड़ दिए तो मैं और मेरे अलावा दूसरा को जो जो कुछ है, दोनों को अलग अलग समझना ये विश्लेषण है। लेकिन सबसे उधर से मुड़ करके पर का छोड़ दिए, अपने आप में आ गए, शांत, अकेला रह गए, ये अद्वैत है। तो सबका अपना अलग अलग महत्व है। मानव मात्र का एक लक्ष्य है भौतिक और आध्यात्मिक दुखों से सर्वथा छुटकारा प्राप्त करना। भौतिक रूप से भी दुख है, भूख है, प्यास है, ठंडी है, गर्मी है, रोग व्याधि है, ये भौतिक दुख है। सबसे पहला दुख आदमी को भूख प्यास का होता है, या और, और तमाम चीज़ें हैं। तो भौतिक जीवन में जो दुख है, गरीबी है, गरीबी में तो भूख प्यास सब कुछ आ जाना है, तो ये दुख दूर होगा शारीरिक परिश्रम से। जब जैसा समय हो उसके अनुसार से भरपूर परिश्रम करते रहना। आदमी मेहनत करता रहेगा, फिजूल खर्ची न करे, दुर्व्यसन न करे, तो वो गरीबी का दुख, भूख प्यास का दुख उसे सताएगा नहीं, खाने पीने बराबर मिलता रहेगा। आध्यात्मिक जीवन का जो दुख है वह दूर होगा मन की निर्मलता से, निर्भयता से, अंतर्मुखता से। मत पंथ संप्रदाय चाहे जितने हों, अंत में सबको यही करना होगा। चाहे किसी मत पंथ का मानने वाला आदमी हो, जब तक वो भौतिक क्षेत्र में मेहनत नहीं करेगा तब तक उसकी भौतिक समस्याओं का समाधान नहीं होगा। और चाहे जिस मत पंथ का मानने वाला हो, चाहे जिस देवी देवता भगवान भगवती का मानने वाला आदमी हो, जब तक वह मन की मलिनता का त्याग नहीं करेगा, सेवा भक्ति ज्ञान द्वारा मन को पूरा निर्मल नहीं बनाएगा और अंतर्मुख नहीं बनाएगा, तब तक उसके मन की पीड़ा दूर नहीं होगी, आध्यात्मिक भटकाव दूर नहीं होगा।
तो सबको ये काम करना है और जिस साधन से ये काम सफल हो वही काम ठीक है, वही रास्ता ठीक है। तो ये मन, सबको मानसिक शांति चाहिए, ये एक संश्लेषण है। और कुल मिलाकर के बात इतनी है, बाहरी जो दुनिया है, जो द्वैत का पसारा है, ये विश्लेष्य है, विविधतापूर्ण है, अनेकतापूर्ण है, लेकिन आत्मशांति, स्वरूप स्थिति संश्लेष्य है। संश्लेष्य मतलब एकनिष्ठ, आत्मनिष्ठ, वहां दूसरे की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार जितने मनुष्य हैं, कहें चाहे जितने प्राणी हैं, सबको सजाति समझकर प्रेम का व्यवहार करना एक प्रकार का विश्लेषण है, बाहर है, सब सब अलग अलग हैं। जैसे मुझे दुख होता है वैसे इनको दुख होता है, वैसे इनको परेशानी होती है, ऐसा समझकर उनके साथ प्रेम का व्यवहार करना है। और प्रेम का व्यवहार करते हुए भी सबसे अनासक्त होकर आत्मनिष्ठ हो जाना है, ये संश्लेषण है। हमसे अलावा हमारे तो दूसरा हो नहीं तो हम किसके लिए प्रेम दया क्षमा का व्यवहार करेंगे? कोई तो हमसे अलग है ना, तभी तो जिसके साथ हम दया करेंगे, प्रेम से समता सेवा का व्यवहार करेंगे। लेकिन दया क्षमा का ही व्यवहार करते रह जाएं, उसके पीछे दौड़ते रह जाएं, मन को अंतर्मुख न बनाएं, मन को निर्मल बना करके आत्मस्थित न करें, तो पूरी शांति नहीं मिलेगी, दुखों के आत्मा निवृत्ति नहीं होगी। इसलिए प्रेम का व्यवहार करते हुए सबसे अनासक्त होकर के आत्मनिष्ठ होना है, ये ये संश्लेष्य है। यही अनेकता में एकता देखना है। अनेकता क्या है? ये सब अलग अलग जो हैं इसको अलग अलग देखना, और इसलिए फिर जो बन सके सेवा का व्यवहार करना। सेवा अनेकता में ही होगी, एक में सेवा किसकी करेंगे? आदमी अकेला है तो किससे लड़ाई करेगा और किससे प्रेम करेगा? लड़ाई कर रहा है, प्रेम कर रहा है, मतलब कोई ना कोई साथ में है।
तो सेवा और प्रेम का व्यवहार अनेकता में होता है, विश्लेषण में होगा। लेकिन सारे जी सजाती हैं, यहाँ पर तो सेवा है, लेकिन सजाती कि कोई जी किसी में मिलेगा नहीं। ऐसा समझ करके सब बीच रहते मैं बिल्कुल अकेला हूँ, ये समझ करके अंतर्मुख हो जाना, ये अनेकता में एकता आना, अद्वैत स्थिति में पहुँचना है। और ये इसलिए सबका ही सोचते हुए यथासाध्य हित करते हुए अनासक्त होकर के स्वरूप स्थिति की वो आगे बढ़ना, स्वरूप स्वरूप स्थित हो जाना, ये संश्लेष्य है। तो इस प्रकार से विश्लेषण और संश्लेषण ये दो विषय हैं, दोनों को समझना होगा। विश्लेषण में व्यवहार है और संश्लेषण में परमार्थ।